भारत में कोरोना वायरस की दूसरी लहर के दौरान कोविड-19 के संक्रमित मरीजों की संख्या और लोगों की हो रही मौतों को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने चिंता जताई है। WHO के प्रमुख वैज्ञानिक सौम्या स्वामीनाथन ने कहा कि भारत में कोविड-19 के आंकड़े चिंतित करने वाले हैं और सरकार को सही आंकड़े को छुपाना नहीं चाहिए। वायरस के जानलेवा वेरिएंट को लेकर WHO के विभिन्न दलों के बीच चर्चा जारी है। दरअसल भारत में अब तक कोरोना के कारण ढाई लाख मौतें हो चुकी हैं, जबकि देश में सैंतीस लाख पंद्रह हजार दो सौ इक्कीस एक्टिव मरीज हैं।